Hello friends, Rayaan knitting creation में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके सामने एक बहुत सुंदर सा design लेकर आई हूँ। ये design जो है 18 के मल्टीपल्स पे पड़ता है और देखने में बहुत सुंदर है। इसको आप ladies ladies sweater, baby sweater और इवन फ्रॉक्स पे बहुत अच्छा लगता है। ये मैंने दो कलर्स में बनाया है, आप चाहो तो इसको मल्टी कलर्स में भी बना सकते हो। चलिए शुरू करते हैं। चलिए अब हमें ये पहले ग्रीन से था ना, अब हम इसको वाइट धागे से शुरू करते हैं। इसको इसमें फंसा के हम वाइट से ऐसे शुरू करते हैं। तो ये सिलाई हमारी पहली सिलाई बिल्कुल सीधी बनेगी। ये चार सिलाइयों का design है। मेन तो इसमें एक design, एक सिलाई में design पड़ता है, बाकी तो सीधी उल्टी है। तो ये पूरी सिलाई हम सीधी बुन लेते हैं। ये देखिए हमने सारे सिलाई सीधी बुन ली है। अब ये नेक्स्ट सिलाई जो है हमारी, इसको हम उल्टा बुनेंगे। ये पूरी सिलाई को हम उल्टा बना लेते हैं। देखिए हमने पहली रो जो थी बिल्कुल सीधी बना ली थी, फिर दूसरी रो हमने उल्टी बना ली थी। अब ये तीसरी रो पे है हम। अब यहाँ पे जो है इसका मेन design पड़ेगा। चलो शुरू करते हैं। पहले हम ये जो इसके छह fande हैं इनको तीन करते हैं। एक, दो, तीन। तो हमने ये छह फंदों के तीन कर दिए हैं। अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, जो ये छह fande हैं इनके डबल कर देंगे, बारह कर देंगे। तो हम इसको आगे लेंगे और बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो ये छः के हमारे बारह हो गए। तो यानी कि छह fande बढ़ गए हमारे। अब हम इसमें बारह के छह करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। शुरू के आप ये तीन fande छोड़ दीजिए। तो ये देखिए हमने यहाँ छह के पहले छह fande यहाँ बढ़ाए और यहाँ छह fande हमने कम करे, तो ये हमारे बैलेंस हो गए। ये शुरू के तीन छोड़ दीजिए, ये इसको आगे एडजस्ट होएगा। अब फिर हम फिर से क्या करेंगे, छह fande बढ़ाएंगे। तो एक धागा आगे करके सीधा दो, धागा आगे करके सीधा तीन, चार, पाँच, छ। तो अब ये क्या हुआ, हमने छह के बारह कर लिए हैं, छह fande हमारे बढ़ गए हैं। अब फिर हमसे हम छह fande घटाएंगे तो बारह के हम छह करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो ये हमारे बैलेंस हो गए, छः हमने बढ़ाए थे, छः घटा दिए। फिर से हम छः बढ़ाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः हमारे fande बढ़ गए हैं। अब हम छः फंदों को घटाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो ये हमारे बैलेंस हो गए, जो छः बढ़ाए थे छः हमने घटा दिए। अब फिर से हम छः fande, तीन, चार, पाँच, छः। अब हमने यहाँ छः fande बढ़ा लिए और अब हमारे पास पड़े हैं छः, यानी कि छः fande बढ़ गए हैं और छः के हमने तीन करने हैं। तो हमारे यहाँ तीन fande तो बैलेंस हो जाएंगे और तीन जो हमने यहाँ पे घटाए थे वो बैलेंस हो जाएंगे। तो हमारे fande पूरे के पूरे बहत्तर ही रहेंगे जो हमने स्टार्टिंग में करे थे। तो हम इन छह fande हमारे बढ़ गए हैं और ये अब हम छह के तीन करेंगे, एक, दो, तीन। जो तीन, तीन fande यहाँ घटाए थे, तीन fande यहाँ घटाए, ये छह घट गए और छह हमने यहाँ बढ़ा दिए तो वो बराबर हो गए। तो ये चाहे कितने भी, चाहे आप अट्ठारह रखें, छत्तीस रखें, बहत्तर रखें, इसका लॉजिक यही है कि शुरू में आपने छह घटाने हैं और आखिर में छह घटाने हैं, बीच में वो अपने आप fande एडजस्ट हो जाएंगे, एक बार घटाने एक बार बढ़ाने हैं। और इसीलिए ये कर्व बनता है, क्योंकि जब हम बढ़ाते हैं तो ये ऊपर आता है, फिर घटता है, नीचे की तरफ आता है, बढ़ता है, घटता है, इसलिए ये कर्व सा design बहुत खूबसूरत लगता है। और इसकी चौथी सिलाई पूरी सीधी की सीधी बुननी है। इसको मैं बुन लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ।
और इस तरह हमने ये पूरी सिलाई पूरी सीधी बुन ली है। तो ये हमारी चार सिलाइयों का जो design था इस के साथ कंप्लीट हो गया। ये देखिए ऐसे नज़र आता है। Design बहुत खूबसूरत है और बहुत अच्छा भी, इजी भी है बनने में। सिर्फ थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि शुरू में हमें छः fande घटाने हैं और छः fande हमें आखिरी में घटाने हैं। बाकी तो fande एक बार बढ़ाने हैं फिर घटाने हैं, बढ़ाने हैं फिर घटाने हैं, और वो सारे चाहे कितने भी रखें आप, अठारह, छत्तीस, चौवन, बहत्तर, एटीन के मल्टीपल्स, वो सब उसमें एडजस्ट हो जाएंगे। मैंने बहत्तर फंदों का मैं ये बॉर्डर बना रही हूँ। आप इसको बेबी स्वेटर के बॉर्डर में भी डाल सकते हैं। मैं भी बेबी स्वेटर के बॉर्डर में डाल रही हूँ और बहुत खूबसूरत लगता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.